देखिए दोस्तों, ये है घर, कुछ लुक अभी अंदर का इस तरीके का है। मैं दिखा दे रही हूँ और ये अभी बच्चों ने पटाखे यहाँ बच्चे बाहर पटाखे चला रहे हैं, ये भाई दे रहा है उनको इस तरीके से चलाने हैं और बज रहे हैं रात के ग्यारह, साढ़े ग्यारह। क्योंकि दोस्तों कुछ लोगों के यहाँ अभी पूजा हो रही है, क्योंकि रात में ग्यारह बजे के बाद का मुहूर्त था। तो मैं इसको भी कह रही हूँ कि जाओ पटल के ये चार तीनों, ये चार बेटियाँ मेरी मिल के ये एक ये रही, बेटा वो रहा, मिलके ये चला रही है। बहुत अच्छा लगता है दोस्तों ये जब खुश होते हैं। बच्चों के लिए ही तो सब कुछ होता है। तो देखिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा मेरे बच्चे कैसे लग रहे हैं। और देखिए बज रहे हैं ग्यारह और दिवाली का टाइम में देखिएगा बेटा पटाखा चक लाई है दोस्तों। तो हम दोनों बाहर ही खड़े हैं और इनको देख रहे हैं। देखने में ज़्यादा देखिएगा ये चक्री वगैरह, यहाँ ये ब्लास्ट हो जाती है चक्री। तो उस टाइम तो पता नहीं चला था, छोटी वाली बिटिया जल गई थी आ, माथे पे है, कान वगैरह पे। तो देखिएगा पटाखा <laughs> चला है तो डर गई। और ये जो हम बनवा के लाए थे गाँव से ही, ये वो है। तो देखिएगा ये बेटा बिटिया को चलवाता है। तो देखिएगा ये चलाएगी। तो ये देस देसी अपना वो है, देखिएगा ये बहुत आवाज़ करता है और सुरक्षित रहता है। ये अपने आप का कहते हैं डर गई, चलाया तो कान में। तो ये सबको चलाए चलवाएगा। और ये बेटे के फ्रेंड वगैरह है। तो देखिएगा इसने जो चलाया था तो छल्ले बन गए थे। देखिएगा ऊपर छल्ले बनते हुए गए थे। और ये दो लाए थे, एक इसके दोस्त ने मंगाया था और एक इसने मंगाया था। तो ये तो ये चला दिया, तो देखिएगा। और ये सुरक्षित रहता है। तो ये बारी बारी से कहते नहीं है कि भाई से बहुत सुरक्षा मिलती है दोस्तों। और ये देखिए अकेला है और इसके फ्रेंड है, तो बेटियाँ ऐसे सी महसूस करती हैं, चला सकती हैं। देखिएगा, देखिए ये बड़ी वाली ने चलाया है। तो दोस्तों इसने यही चलाया है और ज़्यादा चलाती नहीं है। और इसका धुआं इसके चला गया है। तो ये बीच वाली फेस से चला रही है। पापा को बोलिए पापा चलाओ। तो देखिए देखिएगा इन्होंने फंस गया कुछ। तो दोस्तों देखिएगा, सभी ने मिलके दिवाली मनाई दोस्तों। गली के हैं, कुछ स्कूल फ्रेंड हैं तो कह रही है कुछ तो फिर चलाने लगी। हाँ अब की बार एक बार में ही चला दिया। तो तो अब आ गए थे अंदर तो देखिएगा काजल लगा रही है, क्योंकि दिवाली वाले दिन काजल लगाना ज़रूरी होता है। तो आज ये मेरे लगा रही है, मम्मी हम लगाएँ तुम्हारे। तो देखिएगा और डर लग रहा है मुझे। तो काजल देखिएगा। और ये मैं काजल वगैरह लगाती नहीं हूँ तो ज़्यादा तो देखिएगा। कह के गई है परफेक्ट लगाया है। तो मैं यह कह रही हूँ, देखो ये परफेक्ट लगाया है। दोस्तों बज गया है डेढ़ और यहाँ मैं लेट गई हूँ। हूँ मैं, क्योंकि डेढ़ बज गया है, डेढ़ पौने दो हो रहा है। और ये बताइए दोस्तों, ये ड्रेस मैंने बनाई थी लाके और मॉर्निंग है ये, सुबह का टाइम है। तो दोस्तों अभी मैं नहाई नहीं हूँ तो मैंने कहा सब्ज़ी पहले से काट लूँ। तो मैं बनाने जा रही हूँ मिर्च पकौड़े और गोभी, मेथी वगैरह डाल के जो सब्ज़ी है वो डाल के मैं पकौड़ी बनाऊँगी। तो दोस्तों देखिएगा, ये जो ड्रेस है वो मैंने तैयार की है, कैसी बनाई है ज़रा कमेंट में ज़रूर बताना। तो ये देखिएगा, यहाँ मैं सब्ज़ी काट ले रही हूँ अपने लिए और ठाकुर जी के लिए। दोस्तों देखते रहिए वीडियो को फुल वॉच करना, जो भैया दीदी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मैं सब्ज़ी काटने के बाद में मैं नहाने चली, नहा के आ गई हूँ। तो यहाँ सेक रही हूँ मैं ठाकुर जी की पकौड़ी बिना प्याज की, गोभी, आलू और मेथी। तो दोस्तों देखिएगा, ये कढ़ाई में डाला है मैंने, जो कड़वा तेल होता है सरसों का, वो है। और यहाँ मैं थोड़ी थोड़ी करके पकौड़ी सेके दे रही हूँ उनके लिए। पहले उनके लिए सेकूँगी, फिर उसमें जो हमने डाल बनाई है ना, उसमें प्याज है। तो देखिएगा ये अच्छी तरीके से सेक रही है और क्रिस्पी सेक लेंगे और ठाकुर जी को भोग लगा देंगे। और ये दूसरे दिन की क्लिप है दोस्तों देखिएगा। और यहाँ ये तो यहाँ मैं पकौड़ी सेक रही हूँ भोग के लिए और वो पूजा साफ़ कर रहे हैं और उनको ठाकुर जी को नहला देंगे तो मैं उनको ये पकौड़ी भिजवा दूँगी और मिर्ची वाली भी बनाऊँगी उनके लिए। तो देखिएगा तो दोस्तों देखिएगा ये अच्छी तरीके से सेक गई हैं तो मैं निकाल दूँगी पकौड़ियों को।
मिर्ची भी रखी है यहाँ। जा रही हूँ ठाकुर जी वाली तो मैंने एक मिर्ची के चार टुकड़े कर लिए हैं, चार पाँच, और उसमें मैंने आलू बीच से बीजा निकाल दिए, आलू भर दिए हैं और इतनी छोटी छोटी कर ली है मिर्ची। और इसमें बेसन में आलू भर लिए हैं बीच में, आलू की पिट्ठी और बेसन में डिप करके यहाँ मैं उनके लिए भी, भी ये भी सेक लूँगी। और अभी अपनी वाली नहीं सेकूँगी, वो निकल जाएगा तब सेकूँगी। और दोस्त देखिएगा यहाँ सेक रही हूँ मिर्ची वाली, तो ये अच्छी तरीके से पलट के सेक दूँगी। तो ये भी पहुँच ही जा रही है भोग। दोस्तों देखिएगा, तो दोस्तों देखिएगा सेक ली है पकौड़ी, तो मैं इनको भिजवा दूँगी और इन्हीं के साथ मैं भी खा लूँगी। और सेक ली है, सब लोग खा चुके हैं, बेटा खा चुका है, बिटिया आहार है, और मैं और ये हरी चटनी पीस ली है और ये हरी चटनी के साथ खा रहे हैं। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा शेयर करें। आ जाइए आप भी पकौड़ी खा लीजिए धनिए के साथ, चटनी के साथ। तो आ जाइए, वीडियो को फुल वॉच करना। जो भैया दीदी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़, ज़्यादा शेयर करें, थोड़ा सा सपोर्ट कर दो दोस्तों, आप ही से मांग रही हूँ और आप ही हो मेरी दुनिया। जय माता दी दोस्तों।